अगर ये पेट्रोल पंप पे लगे रहेंगे पोस्टर तो माफ़ करना पचास से ऊपर नहीं आएँगी।
है, इस पर भी जवाब दीजिए। और संबित जी ये भी बताइए, पूर्व प्रधानमंत्री का कहना है कि मुझ पर चुप होने का आरोप लगता था कि, लेकिन मैं भी मीडिया का सामना करता था, प्रधानमंत्री नहीं करते।
हटा दीजिए, अभी भी इस वक्त है।
<laughs> देखिए, मोदी जी ने क्या क्या कर दिया। जो बोलते नहीं थे वो बोलने लगे हैं, जो एक दूसरे का चेहरा भी नहीं देखते थे आज वो महागठबंधन बनाने की बात करते हैं।
हाँ हाँ।
कमाल हो गया, सच में कलयुग ही आ गया है। मनमोहन जी के लिए छोड़ दीजिए, भारतीय जनता पार्टी क्या कहती है, मैं तो बड़ा सम्मान करता हूँ, बुजुर्ग भी हैं बड़े भी हैं, मगर याद करिए मनमोहन सिंह जी के लिए उन्हीं के मीडिया सलाहकार संजय बारू जी ने पूरी एक किताब लिखी थी, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर। और एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर में क्या लिखा था? लिखा था कि शाम छः बजते थे, मैं वहाँ खड़ा रहता था, ठीक उसी समय cabinet secretary, joint cabinet secretary Pulak Chatterjee आते थे। मनमोहन जी जो फाइल पढ़ रहे होते थे उनके नाक के नीचे से वो फाइल छीन के ले जाते थे और सोनिया जी को दे देते थे। लेके ये तो हालत एक देश के प्रधानमंत्री की बना के रखी हुई थी।
बिल्कुल नहीं लिखा, झूठ लिख बोल रहे हैं आप।
मनमोहन जी के बनाए हुए ऑर्डिनेंस को राहुल गांधी जी राहुल गांधी जी फाड़ देते थे और कहते थे नॉनसेंस ऑर्डिनेंस, ये नॉनसेंस ऑर्डिनेंस है, किसने बनाया? देश के प्रधानमंत्री के बनाए हुए दस्तावेज को गांधी परिवार का एक व्यक्ति नॉनसेंस कह सकता था। वो प्रधानमंत्री मीडिया के सामने आते थे, वो प्रधानमंत्री अपने आप को बोलने वाला प्रधानमंत्री कहते हैं। आज भी मनमोहन सिंह जी गांधी परिवार के इशारा पे जो कर रहे हैं, जो
अंजना जी
आ रही हूं, आ रही हूं।
बची खुची क्रेडिबिलिटी मनमोहन सिंह जी की है वह भी गर्त में चला जाएगा इसके कारण से।
नहीं नहीं,
इसलिए मनमोहन जी को कम से कम हाथ जोड़ के इतना कहना चाहेंगे कि गांधी परिवार के लिए आप ये पपेटी
लेकिन लेकिन वो मीडिया के
अंजना जी
पपेट काम करना छोड़ दीजिए।
सवालों का जवाब देते थे संबित जी। बतौर प्रधानमंत्री जब भी वो फॉरेन ट्रिप पर जाते थे या आते थे, वो मीडिया के सवालों का जवाब देते थे, खुले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस
अंजना जी
हाँ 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 हाँ, याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया, मुझे भी याद आ गया।
करते थे।
हाँ, मुझे भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस याद आया। वो प्लेन के अंदर बैठे हुए थे, अमेरिका से लौट रहे थे और सारे लोग प्लेन के अंदर उनसे सवाल पूछ रहे थे। तो उन्होंने जवाब दिया, नहीं नहीं नहीं, विजय माल्या को किसी भी कीमत पे हमें बचाना होगा, तीन हजार पाँच सौ रुपये उसको देना ही होगा, वो डूब रहा है मगर फिर भी मैंने निर्णय लिया है कि तीन हजार पाँच सौ रुपये उसे देना होगा। बताइए, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस प्रकार की एक डूबती हुई कंपनी को
जवाब कुछ भी हो सकता है संबित पात्रा जी, लेकिन उसके लिए सवाल सुनना पड़ता है।
अंजना जी,
कुछ भी नहीं नहीं
इसका इसका जवाब इसका जवाब अंजना जी, इसका जवाब नितिन गडकरी जी ने दे दिया कि विजय माल्या भगोड़ा थोड़ा ही है।
नहीं नहीं, नहीं बिल्कुल सवाल सुन के ही बता रहा हूं मैं, बिल्कुल वो वाला दिखाइए प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें मनमोहन सिंह जी ने कहा था कि तीन हजार पांच सौ रुपए देना पड़ेगा।
इसका जवाब तो आपको नितिन गडकरी ने दे दिया।
मैं मैं पूरा मैं मैं पूरा बोल लूं, मैं पूरा बोल लूं, मैं ठीक है, ठीक है, आप मानते हो भगोड़ा नहीं है तो ये आपकी आपकी प्रॉब्लम है, मैं बता दूं, मैं पूरा कर लूं।
अंजना जी, अब मुझे भी बोलने दिया जाए, मुझे भी बोलने दिया जाए, मुझे भी बोलने दिया जाए। बहुत देर से ये बोल रहे हैं,
एक
अंजना जी ने
अब ठीक है,
सेकंड, प्रेस
सवाल पूछा,
मानता हूं विपक्ष में जाने वाले हैं, लेकिन थोड़ा मुझे
कॉन्फ्रेंस पर चूंकि सवाल था, विजय माल्या पर थोड़ा सा
नहीं कोई बात नहीं अंजना जी,
नितिन गडकरी जी ने कहा वो भगोड़ा नहीं।
रुक कर जाते हैं, पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सवाल जवाब हो रहा है।
मैं
एक बार एक बार थोड़ा विजय माल्या प्रेस कॉन्फ्रेंस पर, लेकिन प्रधानमंत्री ऐसी किस कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, ये उनका सवाल है।
मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जवाब दे दूं, मैं प्रेस को नहीं नहीं नहीं, मैं तो अंजना जी ये बोल रहा हूँ, कौन सा ऐसे, कौन सा ऐसा विषय है जो आप लोगों ने पूछा हो और प्रधानमंत्री जी ने उत्तर नहीं दिया है? हर channel के साथ प्रधानमंत्री जी ने वन टू वन वार्ता किया है, हर किसी के प्रश्न को लिया है, हर किसी के प्रश्न को जवाब दिया है। मगर मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है, दस वर्षों तक मनमोहन जी की जो हालत थी, देश के प्रधानमंत्री पद को जिस प्रकार से मजाक बना के कांग्रेस पार्टी ने रखा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ दीजिए, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी का एक ही बटन था, press the button and the button lied in ten Janpath.
Pawan Khera ji, पवन खेड़ा जी,
वो बटन दस जनपथ में था जो जब दबाया जाता था तब प्रधानमंत्री बोलते थे।
जी।
पवन खेड़ा जी,
देखिए, मुझे बड़ी मुझे बड़ी खुशी हो रही है अंजना जी, मुझे बड़ी खुशी हो रही है ये सारी बातें सुनकर संबित मुझे लगा था ये तीन राज्यों के बाद एक वार्निंग बेल बजेगी, ये थोड़ा सुधरेंगे, कुछ अपने बारे में बात करेंगे, कुछ देश के हित के बारे में बात करेंगे।
चलिए, खुशी तो हो रही है।
ये अभी भी वही राग अलाप रहे हैं, मनमोहन सिंह जी ये, बारू ने वो लिखा, उसने ये कहा। अरे भाई निकलो अब मैदान में, अब जरा सड़क पर आके देखो असलियत क्या है अपनी सरकार की, जो आपने फजीहत बना रखी है, माफ करिएगा, उसमें आप लोगों का भी बहुत बड़ा योगदान है।
अच्छा,
सुबह से शाम तक राहुल चालीसा, मनमोहन सिंह ये, सरदार पटेल ये, नेहरू जी ये। अरे भाई आज की बात करो, आज, आज की जनता ने आपको चुना है, पांच साल के लिए चुना है, और पांच साल में जो आपने किया पहले उसका हिसाब किताब दीजिए।
ये राहुल गांधी इतिहास हैं।
पुराने सारे हिसाब किताब हर चुनाव में हो गए, आपको शिकस्त मिली, हमें दो टर्म मिले, डॉक्टर मनमोहन सिंह को दो दो टर्म मिले, उसका मुकाबला आप नहीं कर पाएंगे। संजय बारू को तो आपको राज्यसभा दे देनी चाहिए थी, नहीं दी, बेचारे लालच में लिख गए जो लिख गए, और उन्होंने ये भी ये नहीं लिखा कि ना फाइल छीन लेते थे। अब मुझे ये बताइए, जिस ऑर्डिनेंस को फाड़ने की आप बात करते हैं, क्या आप उस ऑर्डिनेंस के पक्ष में थे? आज हां या ना का जवाब देकर जाइएगा संबित बाबू, लोगों को भी मालूम पड़े, क्या आप उस ऑर्डिनेंस के पक्ष में थे?
मैं जवाब दे ही देता हूं, मैं जवाब दे ही देता हूं।
आज मालूम पड़ जाना चाहिए इस बात। बड़ी बड़ी बातें बहुत हुई।
दीजिए
ठीक है, मैं जवाब देता
हां, और एक और मैं बात बता
दीजिए,
नहीं, मैं जवाब देता हूं।
दूं, इसको चेतावनी समझ लीजिएगा, एक इसको चेतावनी समझ लीजिएगा, जब 2019 में हमारी सरकार आएगी, उज्ज्वला पर एक श्वेत पत्र निकलेगा और जो इंक्वायरियां होंगी, बहुत लोग बच के भागेंगे इस देश से।
ये बहुत महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण सवाल पूछा है, मैं जवाब देता हूं। चेतावनी धमकाइए मत।
अभी तक तो सिर्फ उद्योगपति भाग रहे हैं, नेता भी भाग जाएंगे इस देश से, ये मैं बता दूं। और विजय माल्या पर मैं आपको याद दिला दूं, तीन दिन पहले आपके साथी नितिन
आ रही हूं संबित।
चलिए ठीक है,
गडकरी जी ने बोला कि वो चोर नहीं है, वो भगोड़ा नहीं है, उस पर भी आपका जवाब बनता है। हम उस वक्त
संबित पात्रा जी,
चलिए
किंगफिशर एयरलाइंस के उन हजारों लाखों
ठीक है, संबित पात्रा जी जवाब दे, फिर अगले मुद्दे पर
चलिए मैं जवाब देता हूं।
एम्प्लॉइज की रक्षा कर रहे थे जो बार-बार आकर ज्ञापन देते थे कि भाई हमें डूबने
जाएंगे।
चलिए चलिए ठीक है,
से बचा लो, हमें तनख्वाहें नहीं मिल रही।
संबित पात्रा जी,
ठीक है। देखिए, अभी एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल पूछ लिया, मुझे लगता है अनायास ही पूछ लिया, गलती से पूछ लिया, ये पवन भाई ने, मैं जवाब देता हूं। इन्होंने कहा जो ऑर्डिनेंस फाड़ी थी राहुल गांधी जी ने, हम उस ऑर्डिनेंस के पक्ष में थे या विरोध में थे?
हम तो विरोध में थे, मगर आज जो बड़ी बात यहाँ पे कहा है पवन जी ने, पवन जी ने कहा कि मनमोहन सिंह जी और तमाम कांग्रेस पार्टी ने गलती की थी, केवल राहुल गांधी ने सही किया। एक प्रधानमंत्री ने इतनी बड़ी गलती की और आपने रिप्रीमेंड तक नहीं किया। आपकी पूरी party Ajay Maken ji press conference कर रहे थे, मुझे याद है, प्रधानमंत्री के ऑर्डिनेंस को पढ़ रहे थे जब फाड़ा गया था। तो आपने आज पहली बार यूपीए की सरकार और कांग्रेस पार्टी और मनमोहन जी को इंडाइक्ट करने का काम किया है। दूसरी बात, आपने आज लालू प्रसाद यादव के खिलाफ भी कहा है कि हाँ लालू प्रसाद यादव करप्ट हैं और उनको जेल में रहना चाहिए।
बहुत बढ़िया, इसका मैं उत्तर दूँगा,
हम तो शुरू से कह रहे हैं वो चारा चोर है
आ रही हूँ, आ रही हूँ पवन जी।
उत्तर दूँगा,
और वो जेल में रहने ही चाहिए। आज आप इसका उत्तर दे दीजिए कि लालू प्रसाद यादव के साथ आप गठबंधन कर नहीं रहे हैं क्या?
उत्तर दूँगा।
जो आज आप लालू प्रसाद यादव को इतना करप्ट और इतना धोखेबाज और चोर बता रहे हैं लालू प्रसाद यादव को, और नेता कहां भाग जाएंगे आप बता रहे हैं उन्नीस में। हाँ हाँ, कुछ नेता भाग के इटली चले जाएंगे, इसमें कोई दो मत नहीं है,
अंजना जी, एक न्यायिक
ठीक है पवन खेड़ा जी,
भाग जाएंगे, कुछ नेता भाग के इटली चले जाएंगे।
प्रक्रिया होती है। अगर राजनीति में स्वच्छता लाने के लिए अगर कोई कोई कदम उठाया जाए, राजनीति में स्वच्छता लाने के लिए बहुत बड़ा मुद्दा है ये।
भ्रष्टाचार से मुद्दा एक अहम, एक सेकंड साहब, भ्रष्टाचार से जुड़ा राफेल मुद्दा एक बार उठा ले, एक सेकंड साहब। हाँ ठीक है, आप अपनी बात बोल लीजिए।
तो इनसे तो मैं पूछना चाहूंगा, नहीं नहीं, मैं लोकपाल पे पूछना चाह रहा हूं इनसे, कहां गया लोकपाल?
हम्म।
ये भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार करके अन्ना जी के कंधे पर पांव रख के यहां तक पहुंच गए आप और अरविंद केजरीवाल। कहां गया लोकपाल? इसका जवाब देना नहीं बनेगा इनको। दो बजे रात को सीबीआई डायरेक्टर को हटा देते हैं डर के मारे कि कहीं फाइल पे साइन न कर दे, इंक्वायरी ना हो जाए हमारी।
अरे अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मत बोलिए।
आप तो कम से कम भ्रष्टाचार की बात मत करिए। लालू यादव जी के साथ जो हुआ नहीं हुआ वो न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा है। आने वाले दिनों में क्या कोर्ट्स क्या निर्णय लेते हैं अपील में, वो देखा जाएगा।